बड़ी वृद्धि परिश्रम से, लेकिन कमी लाभ से। जीवन में हर चीज़ का अर्थ खोजने का प्रयास करें, क्योंकि हर अनुभव के पीछे एक विशेष सीख छिपी होती है। इस बात को मीन राशि के जातकों ने इस महीने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। ऐसा कहना या इस पद्धति से विचार करना आपके लिए अत्यंत आवश्यक रहने वाला है। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम मई 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज के भाग में हम मीन राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है कि हम विभिन्न दृष्टियों से ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा ये सदैव बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है ये बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। मीन राशि के स्वामी गुरुदेव महीने की शुरुआत में ही राशि परिवर्तन कर परिश्रम स्थान में जाने वाले हैं। जैसा हमें पता है कि गुरुदेव को तीन दृष्टियां होती है, उस अनुसार परिश्रम स्थान में विराजमान गुरुदेव की दृष्टि सप्तम भाग्य और लाभ स्थान पर होगी। परिणाम स्वरूप उनसे आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। गुरुदेव की स्थिति से आपकी कुंडली का काम त्रिकोण पूरा होगा। परिणाम स्वरूप आप सांसारिक जीवन में अत्यंत जिम्मेदारी से मार्गक्रमण करने वाले हैं। उसी पद्धति से आपका व्यक्तित्व भी विकसित होने वाला है, इसीलिए इस काल का सदुपयोग करें। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए मंगलदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश है। मंगलदेव इस काल में आपकी राशि में आए हैं। धन अधिपति जब स्वयं राशि में होता है तब मनुष्य सुबह उठने से धन प्राप्ति कैसी होगी, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करने से हम उचित बचत कर सकते हैं, इस पद्धति से विचार शुरू होते हैं। साथ ही वास्तु का विचार, परिवार का विचार, बाधाओं का विचार, ऐसे सभी विचार आप करने वाले हैं। उन विचारों से आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इन संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये महीना आपके लिए लाभकारी कहा जा सकता है। इस काल का पूरा उपयोग करें।
पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो जैसा मैंने पहले भी कहा कि आपके राशि स्वामी महीने की शुरुआत में एक तारीख को परिश्रम स्थान में प्रवेश करने वाले हैं। परिणाम स्वरूप इस काल में आपके परिश्रम अधिक समृद्ध होंगे। आप अध्ययन और योजना के अनुसार परिश्रम करने वाले हैं, जिस कारण आपके परिश्रम को उचित दिशा मिलेगी। इसीलिए इस काल का पूरा लाभ उठाइए। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए ये काल अधिक उचित कहा नहीं जा सकता। आप थोड़ा बहुत घर के नवीनीकरण का कार्य कर सकते हैं, लेकिन वास्तु वाहन के शुभ योग इस महीने आपके लिए नहीं है। इसीलिए किसी भी प्रकार की जल्दबाजी न करते हुए शुभ काल की प्रतीक्षा करें, ये सलाह आपको दी जाती है। वैसे भी ये चीज़ें रोज़ रोज़ नहीं ली जाती है। शुभ योगों पर यदि उन्हें लिया जाए तो वे अधिक लाभकारी होती है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए ये महीना शुभ कहा जा सकता है। इष्ट देव से आपको आशीर्वाद प्राप्त होंगे, पढ़ाई में आपको सफलता मिलेगी। विशेष रूप से मैनेजमेंट और अकाउंटेंसी क्षेत्र के विद्यार्थियों को इस काल में बड़ी सफलता मिलेगी। पढ़ाई में प्राप्त होने वाली सफलता, होने वाली उन्नति दीर्घकालीन लाभ प्रदान करती है, इसलिए इस काल का सदुपयोग करें। विवाह इच्छुक वधूवरों के विवाह जुड़ने के योग निर्माण हुए हैं, उस दृष्टि से इस काल को सकारात्मक कह सकते हैं। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए ये महीना शुभ ही कहा जा सकता है, क्योंकि इस काल में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा। शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त करने वाले हैं। प्रतियोगिता परीक्षाओं में आपको सफलता मिलने वाली है। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये काल आपके लिए शुभ कहा जा सकता है। इस काल का उपयोग करें। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए इस महीने एक दूसरे के विरुद्ध स्थिति निर्माण हुई है। अर्थात नौकरी करने वाले जातकों के लिए ये महीना सफलता का, तो व्यावसायिक जातकों के लिए ये महीना संघर्ष का कहा जा सकता है। नौकरी करने वाले जातक इस महीने बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे। वरिष्ठ आपके काम की प्रशंसा करेंगे। साथ काम करने वाले सहकर्मी आपको उचित सहयोग करेंगे। उससे आपको काम का समाधान भी मिलेगा, जो अत्यंत महत्वपूर्ण बात मानी जाती है। तो व्यावसायिक जातकों को इस काल में बड़े संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। विभिन्न प्रकार की बाधाएं, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। उसमें भी आप कुछ नया काम करने का प्रयास करेंगे, लेकिन क्या यह उचित है? इस संभ्रम में रहने के कारण आपको काम से समाधान नहीं मिलेगा।
इसलिए उस दृष्टि से आपने थोड़ा जागरूक रहना चाहिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण हुए हैं। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो भाग्य अधिपति आपकी राशि में होने के कारण आपका भाग्य समृद्ध हुआ है, जिसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। संक्षेप में यह महीना आपके लिए बड़े भाग्य का लाभ प्राप्ति का रहने वाला है। इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए पुनश्च गुरुदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे राशि स्वामी के साथ आपके कर्मेश भी है। जैसा मैंने पहले भी कहा कि गुरुदेव महीने की शुरुआत में ही परिश्रम स्थान में प्रवेश करेंगे। परिणाम स्वरूप इस काल में आप बड़ा परिश्रम करने वाले हैं। आपके परिश्रम के अनुसार आने वाले समय में आपके फलों की दिशा रहेगी, आपके कर्म की दिशा उचित रहेगी और वह आपके लिए लाभकारी भी रहेगी। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए शनिदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके लाभेश है। शनिदेव इस समय काल में आपके व्यय स्थान में विराजमान है। आपके लिए उनके साढ़े साती का प्रथम चरण शुरू है, जिस कारण बड़ा परिश्रम करने के बाद भी थोड़ा लाभ ऐसा योग आपके लिए निर्माण हुआ है। साथ ही खर्च के कई कारण आपके लिए निर्माण होंगे। मीन जातकों के जीवन में संघर्ष सदैव शुरू रहता है। राशि स्वामी गुरुदेव लेकिन आपके लिए शुभ होने वाले हैं। इसी विषय पर हमने पंद्रह दिन पहले एक स्वतंत्र वीडियो गुरु परिवर्तन के मीन राशि पर होने वाले परिणाम ये भी दिया है, आप उसे देख सकते हैं। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए यह महीना बड़े खर्च का रहेगा। विभिन्न कारणों से आपका खर्च होने वाला है। पढ़ाई पर खर्च करने वाले हैं, नौकरी के लिए यात्रा कर सकते हैं, अर्थात उसमें सफलता मिलने की संभावना कम रहेगी, लेकिन उसके लिए आपका खर्च होगा। नौकरी के लिए आप घर से लंबी यात्रा करने वाले हैं, बड़ा परिश्रम करने वाले हैं, उससे आपको मानसिक परेशानी होगी, लेकिन जिस प्रकार अच्छा समय नहीं रुकता उसी प्रकार बुरा समय भी नहीं रुकेगा। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में ले। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी नहीं हो सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं।
इस दृष्टि से मीन जातकों के लिए छः पंद्रह पच्चीस यह दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ रहेंगे, तो चार बारह बाईस ये दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे, तो यह मानसिकता बना ले, आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार मई महीने के उपायों का विचार करें तो मीन राशि के लिए गुरुदेव का विशेष उपाय सूचित किया जाता है। कुंडली में गुरुदेव को प्रबल करने के लिए गुरुवार के दिन नहाने के पानी में थोड़ी हल्दी डालें, उस पानी से स्नान करें, उसके बाद पीले वस्त्र परिधान करें। ये उपाय आप हर गुरुवार के दिन कर सकते हैं, उसके आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए मई 2024 कैसा रहेगा यह समझने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च मिलेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।